Dear student, we have to discuss about the post 2010 developments of ECE in China. हम इसके ऊपर बात कर रहे थे कि चाइना के अंदर जब दो डिफरेंट फ्रेम से, फ्रेम वन पब्लिक किंडरगार्टन जो कि ईसीई में कन्वर्ट हो गए थे, वहाँ से जो बच्चे आ रहे थे और प्राइवेट किंडरगार्टन से बच्चे आ रहे थे, उनके आने के बाद स्कूलिंग के अंदर जब उनके इश्यूज आने शुरू हुए तो उस पर पोस्ट 2010 प्लान बनाया गया। ये दस साल प्लान था और इस दस साल प्लान के अंदर जो है आइडेंटिफाई करने की कोशिश की गई कौन कौन से। पहला वर्किंग ग्रुप बनाया गया कि 11 thematic panels was set up to draft the plan involving nearly 2000 people and more than the 500 scholars and experts. यानी 11 थीमेटिक पैनल्स बनाए गए जिसके अंदर तकरीबन 200 लोग शामिल थे, जिसमें 500 स्कॉलर्स और एक्सपर्ट भी शामिल थे। उन्होंने करना क्या था? उन्होंने एक रिसर्च करनी थी और उससे रिसर्च यह करनी थी कि मुख्तलिफ लेवल के ऊपर institution, enterprises, overseas universities were consulted. ये इसके अंदर जो मेन फोकस था कि हमारी दो किस्म की जो रेवोल्यूशन आ रही है, इंडस्ट्रीज रेवोल्यूशन, उसको देखना था कि उसकी ग्रोथ किधर है, और दूसरी रेवोल्यूशन साइलेंट रेवोल्यूशन जो थी वो माइग्रेंट जो लोग हो रहे थे, और माइग्रेंट भी वो यंग पीपल हो रहे थे, और ये वो यंग पीपल थे जिनको एक बच्चा पैदा करने की इजाज़त थी गवर्नमेंट की तरफ से। आपको याद आऊँगा हमने इससे पहले डिस्कशन की है और हमने डिस्कस किया था कि चाइना गवर्नमेंट ने रेवोल्यूशन के बाद, सोशलिस्ट रेवोल्यूशन के बाद, उन्होंने एक पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए एक बच्चे की इजाज़त दी थी कि आप एक बच्चे को जन्म दे सकते हैं। प्लानिंग के लिहाज से तो वो आउटसाइड आउटस्टैंडिंग प्लानिंग थी, ताकि वो अपना पूरा प्लान, फ्यूचर प्लान जो है उसके अंदर जो एस डी जीज़ हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, उनके जो टारगेट्स हैं उनके अंदर वो मैक्सिमम जा सकते थे। लेकिन उसमें जो इशू आया वो इशू आया हमारे पास कि जब ये इकोनॉमिक रेवोल्यूशन, इंडस्ट्री रेवोल्यूशन और माइग्रेंट रेवोल्यूशन आया, उसकी वजह से इन्हें ये देखना पड़ गया।
कि अब ये जो हमारे प्लानिंग में डिफरेंट आ रहा है, इसको डिफरेंस को हम कैसे कैटर करें। पहला जो राउंड था उसके अंदर 14,000 letters were received and more than the 2.1 million proposal were collected within the one year, and in the second year 27,855 comments were received within the one month. अब इसके लिए वो जो प्राइवेट किंडरगार्टन का इशू था और उसको कन्वर्ट करना था पब्लिक किंडरगार्टन के ऊपर, यानी कि पब्लिक किंडरगार्टन की अवेलेबिलिटी असेस इतनी ज़्यादा करनी थी कि लोगों को प्राइवेट किंडरगार्टन की तरफ ना जाया जाए, जाने दिया जाए, क्योंकि जो पब्लिक किंडरगार्टन था अगरचे वो एन जी ओज़ के अंदर चल रहा था या एन जी ओज़ के साथ उसके अलाइनमेंट थी, उसकी फंड एलोकेशन थी, उसके अंदर सिस्टम को क्वालिटी को कंट्रोल किया जा रहा था, क्वांटिटी को भी लुक आफ्टर किया जा रहा था। तो यहाँ पर अब ये देखना ज़रूरी हो गया था, हमें ये देखना ज़रूरी है कि हमारी जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है उसकी ग्रोथ क्या है, नंबर वन। नंबर टू, जो माइग्रेंट्स हैं उनकी अप्रॉक्सीमेटली अप्रोप्रिएट रेवोल्यूशन वो कितनी है, उसको एस्टिमेट करना था। नंबर तीन, हमने उस नीड को असेस करना था कि हमें नए किंडरगार्टन खोलने के लिए, डेवलप करने के लिए हमें कितने फंड चाहिए, कितने रिसोर्सेज चाहिए और कितनी तादाद चाहिए। इसका जो एग्जामिन करना था, इसका जो ड्राफ्ट प्लान करना था और फिर उसको फाइनलाइज करना था, उसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के जो स्कॉलर्स थे उनको बुलाया गया। बुलाने के बाद वहाँ से मुख्तलिफ़ राय ली गई और राय लेने के बाद फिर उसको सामने रखते हुए पोस्ट 2010 प्लान जो है वो मार्ज़ वजूद में आया।